बच्चों, आज हम आ, क्लास टेंथ की वर्कशीट फिफ्टी करेंगे, जिसमें जो चैप्टर आपका फोर्थ है, कार्बन और उसके यौगिक यौगिक, इसके बारे में हम स्टडी करेंगे। जो कार्बन है उसके तीन अपरूप हैं, ग्रेफाइट, डायमंड और बकमिंस्टर फुलरिन। तो कार्बन के अलग अलग रूपों को आज हम स्टडी करेंगे। अब आता है कार्बन का अपरूप होता क्या है। अपरूप किसी भी तत्व के अलग अलग रूप होते हैं जिनके भौतिक गुणधर्म अत्यधिक भिन्न होते हैं, जबकि उनके रासायनिक गुणधर्म एक समान होते हैं। जैसे अगर हम इन ग्रेफाइट और हीरे में अगर डिफ्रेंशिएट करें तो संरचना के आधार पर ग्रेफाइट में एक दूसरे के ऊपर षटकोणीय तल व्यवस्थित होते हैं, हीरे में दृढ़ त्रिआयामी संरचना होती है इसकी। अगर हम आबंध के आधार पर इनको डिफ्रेंशिएट करें तो कार्बन के प्रत्येक परमाणु का आबंधन कार्बन के तीन अन्य परमाणुओं के साथ होता है, लेकिन यहाँ पर कार्बन का चार अन्य परमाणुओं से आबंधित होते हैं, इसलिए द्विआबंधी होते हैं और ये त्रिआयामी संरचना होती है। रूप के आधार पर ग्रेफाइट चिकना और फिसलने वाला होता है, लेकिन हीरा बहुत ही कठोर पदार्थ है। चालकता के हिसाब से अगर हम डिफ्रेंशिएट करें, ग्रेफाइट है उसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण सुचालक होता है, लेकिन हीरा बिजली का कुचालक होता है क्योंकि उसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं। उपयोगिता, ग्रेफाइट का इस्तेमाल स्नेहक के तौर पर पेंसिल लेड में किया जाता है। हीरा है काटने के उपकरण और आभूषणों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे हीरे की संरचना है, ये ज़रूर आप कॉपी में बनाएंगे। जैसे अंगूठी बनाने के लिए हीरा इस्तेमाल किया जाता है, बच्चा जो पेंसिल यूज़ कर रहा है वो ग्रेफाइट से बना होता है, और जो बॉल की शेप में है उसमें साठ कार्बन के एटम्स ज्वाइंट हैं, जिसका नाम है बकमिंस्टर फुलरिन की संरचना। अब क्वेश्चन आता है कि कार्बन इतने ज़्यादा अपरूप कैसे बना लेता है, उसमें क्या ऐसी नेचर उसकी उसकी प्रवृत्ति क्या है, कार्बन की सर्वतोमुखी प्रवृत्ति क्या है। सबसे पहला, सहसंयोजी बंध की प्रकृति के कारण कार्बन में बड़ी संख्या में यौगिक बनाने की क्षमता होती है, जिन्हें कार्बन यौगिक या कार्बन यौगिक कहते हैं, कार्बनिक यौगिक या कार्बन यौगिक कहा जाता है। और दो संरचना है, पहली है श्रृंखला, दूसरी है चतुर्संयोजकता। कार्बन में कार्बन के ही अन्य परमाणुओं के साथ आबंध बनाने की अद्वितीय क्षमता होती है, जिसके कारण इसकी संख्या बड़ी होती जाती है और उसके अणु एक दूसरे से जुड़ते चले जाते हैं। जैसे सिलिकॉन है, हाइड्रोजन के साथ यौगिक बनाते हैं, जिनमें सात और आठ परमाणुओं तक की श्रृंखला हो सकती है, लेकिन यही यौगिक अधिक अभिक्रियाशील होते हैं। इसी तरह कार्बन कार्बन अगर आबंध बनता है तो अत्यधिक प्रबल होता है, अतः ये स्थायी होते हैं और अनेक कार्बन परमाणुओं के साथ ये आपस में जुड़े होने के कारण यौगिक प्राप्त करते हैं। दूसरी जो इसकी प्रॉपर्टी है वो है चतुर्संयोजकता। जैसे कि हम जानते हैं कार्बन की परमाणु संख्या छः है और इसको बोर मॉडल के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट करें तो चार इलेक्ट्रॉन बाहरी कक्ष में है, तो इसके चार संयोजी इलेक्ट्रॉन हैं ये, इसका मतलब ये चार दूसरे परमाणुओं के साथ जैसे ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन के साथ आबंध बनाने की क्षमता रखते हैं, इसको कहते हैं चतुर्संयोजकता। और कार्बन द्वारा जो प्रबल आबंधों के निर्माण का एक कारण इसका छोटा आकार भी है और इसके कारण इलेक्ट्रॉन के सहभागी युग्मों को नाभिक मजबूती से पकड़े रहते हैं और बड़े परमाणु वालों तत्वों से बने आबंध तुलना में अत्यधिक दुर्बल होते हैं, कमज़ोर होते हैं। उसके बाद आता है जो शुद्ध कार्बन होता है उसको अत्यधिक उच्च ताप या दाब पर गर्म करके या उसको उपचारित करके हीरे में बदला जाता है। और जो ये हीरा है वो आकार में छोटे होते हैं, लेकिन अन्यथा प्राकृतिक हीरे हैं वो अभेदनीय होते हैं। जो फुलरीन कार्बन अपरूप का अन्य वर्ग है जिसमें साठ कार्बन जुड़े होते हैं और कार्बन के परमाणु फुटबॉल के रूप में व्यवस्थित होते हैं, जो कि अमेरिकन आर्किटेक्ट बकमिंस्टर फुलर द्वारा डिज़ाइन किया गया था, उन्हीं के नाम पर इसका नाम दिया गया, जो जियोसेडिक गुंबद के समान लगते हैं और इसी अणु को फुलेरिन नाम दिया गया। तो ये आप अभ्यास में कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं, अपनी नॉलेज चेक करने के लिए सारे क्वेश्चंस अपनी नोटबुक में करेंगे। Now the time for the English medium students, and today's worksheet is worksheet uh, 50 for the class 10th, and the topic is chapter 4, carbon and its compound, and today we are going to study about allotropes of carbon. Allotropes are different forms of same element having different physical properties but same chemical properties. For example, diamond and graphite are two allotropes of carbon. So what is the difference between graphite and diamond? First is on the basis of structure. Graphite is hexagonal arrangement of uh, atoms layer by layer, and but diamond is a three-dimensional hard structure. On the basis of the bonding, each carbon is bonding to three other carbon atoms and one of these bonds is double bond. But in diamond, each carbon atom is bonded to the four other carbon atoms, forming a rigid three-dimensional structure. On the basis of appearance, smooth and slippery, and in the diamond it is hardest known substance. On the basis of conductivity, good conductor because of free electrons, and it is a bad conductor because of no free electrons. Now on the basis of the uses, uh, lubricants, it is used in lubricants or pencil lead, and uh, diamond is used in the cutting tools as well as in jewelry. You can see the diagram of uh, structure of diamond which is used to make the ring, and structure of the graphite which is used by the child in the pencil, and structure of carbon 60 Buckful Minster, uh, Buckminster fullerenes, and it is a football like structure. Now how this these allotropes are formed by the carbon, what is its nature? So carbon has a versatile nature because it has two main properties due to which it forms so many compounds. One is catenation, other is tetravalency. Carbon has the unique ability to form bonds with other atoms, giving rise to large molecule, and this property is called catenation. Silicon forms compounds with hydrogen which have chain of 7 to 8 atoms, but these compounds are very reactive. Carbon-carbon bond is very strong and stable, and this gives up large number of compounds with many other atoms to form large molecules or compounds.
Now second property of the carbon which make it versatile, that is the tetravalency. As you know, carbon having atomic number is 6 and there are 4 tetra valence electrons, 4 valence electrons are there in their outermost shell. So it can bond with 4 other atoms of monovalent atoms like oxygen, hydrogen, nitrogen, sulfur and chlorine. And one reason for the formation of the strong bond by the carbon is its small size. This enables the nucleus to hold onto the shared pair of electrons strongly, and the bond formed by the elements having large atoms are always weaker than the small molecules. Now, how diamond is synthesized? Diamond is synthesized by subjecting pure carbon to high pressure and temperature. Synthetic diamonds are very small but otherwise indistinguishable from the natural diamonds. Fullerenes from another class of the carbon allotropes, and the first one to be identified was the C60, which has a carbon atoms arranged in the shape of football. Since this looked like the geoda-, uh, geo-, uh, geodesic dome designed by the US architect Buckminster Fuller, the molecule was named fullerenes. I hope you understand the concept of versatile nature of the carbon and its different allotropes. Now do the practice of these questions on the basis of the worksheet in your notebook. Keep watching Super Vigyan. Thank you.